हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। रीडिंग में जाने से पहले थोड़ी सी बातचीत मैं करना चाहती हूँ। जिनको भी personal reading से संबंधित जानकारी चाहिए वो मैं बताने जा रही हूँ। अगर आप नहीं personal reading कराना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी कि मैंने नंबर दिया है, कई लोगों को दिया है जिन्होंने मुझे personal reading के लिए बोला था, ठीक है। तो उस नंबर पे आपको whatsapp करना है, कॉल नहीं करना है। प्लीज़, मैं कॉल अटेंड नहीं करूँगी, मैंने उसमें भी लिखा था मैसेज में। तो आपको सिर्फ whatsapp नंबर मेरा जो है उसको अपने whatsapp से कनेक्ट करना है, फिर वहाँ पे आके हेलो लिखना है। हेलो लिखते ही मैं आपसे कनेक्ट हो जाऊँगी और सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी, ठीक है। और बहुत ही वाजिब जो है मेरे मतलब ऑफ़र प्राइस चल रही है, तो आप बहुत कम पैसे में आप रीडिंग करा सकते हैं। तो ये, और मैं कोई एक या दो क्वेश्चन के लिए नहीं करूँगी रीडिंग, सारी रीडिंग यानी कि पूरी फुल रीडिंग, जो भी क्वेश्चन होगा आपका फुल रीडिंग दूँगी। और वो मिनट्स भी मैं कोई मिनट्स भी मैं जैसे कोई twenty minutes fifteen minutes fix करता है तो वो फिक्स नहीं है। जब मैं सेटिस्फाई होंगी आपको जवाब देने में उतनी देर में वेटिंग करूँगी, ठीक है। और आपकी वीडियो यानी कि आपकी रीडिंग की वीडियो आपको एक या दो दिन में जब आप पेमेंट कर देंगे तो मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह का ये प्रोसेस है। अगर आप <laughs> पूरी जानकारी डिटेल्स चाहते हैं तो एक बार whatsapp नंबर पे मुझे कांटेक्ट कीजिए। whatsapp नंबर मेरा आपसे कनेक्ट कीजिए, उसी के बाद मैं डिटेल्स बता पाऊँगी, ठीक है। तो ये छोटी सी जानकारी थी personal reading के लिए, ओके। और गाइज़ एक बात और है, मेरी रिक्वेस्ट है कि बहुत से लोग, मैं चार पाँच दिन से देख रही हूँ मेरी वीडियोस पे अलग से कमेंट करके कोई अपना फ़ोन नंबर दे रखा है, किसी ने क्या दे रखा है, तो ये फ़ेक जो फ़ोन नंबर हैं वो मेरी नहीं है। आप प्लीज़ जो मेरे नाम से यानी कि मेरे चैनल के नाम से जो रिप्लाई आपको आएगा वो ही मेरा है, ठीक है। किसी और का कोई नंबर, कोई आप बिल्कुल जो आ, आपको परेशान कर रहे हैं या फिर आपको किसी भी तरह यूज़ करना चाहते हैं personal reading लेके, तो उन, उनके उनसे थोड़ा सतर्क रहिए, ठीक है। तो ऐसे मैसेजेस बहुत आ रहे हैं, मैंने हालाँकि डिलीट करे हैं उनको, लेकिन फिर भी आप है ना थोड़ा सा अलर्ट रहिए और कोई फेक नंबर आपको देता है तो उस पर मत जाइए, ठीक है। मेरे tarot expert666 के रिप्लाई आएगा उसी को देखिए, ठीक है। चलिए देखते हैं। और कोई भी नंबर मेरा नहीं है, सिर्फ जो मैंने आपको दिया है वही है, ठीक है। चलिए देखते हैं गाइज, आज की रीडिंग का टॉपिक मैंने लिया है आ, आपके जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा आ, हम देख लेते हैं कि आपकी सिचुएशन क्या चल रही है। तो मैं थोड़े से मैसेजेस निकालूंगी जो आपकी सिचुएशन से मैच करेंगे, ठीक है। कुछ मैसेजेस लूँगी। ये एक general reading है और सभी साइंस के लिए, ठीक है, general reading है। ओके, आज मैं सिर्फ सिक्स मैसेज निकालूंगी आप लोगों के लिए, ठीक है। एक, दो, बस मेरे जो व्यूअर देख रहे हैं उनके लिए मैसेज देख दीजिए, क्या सिचुएशन चल रही है।
three oh my God ये तो बहुत सारे हैं। ये नहीं ले सकती मैं, ठीक है। चलिए हम ऐसे निकाल लेते हैं। फोर, फाइव, सिक्स और एक कोई राशि का है तो हम एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ले लेते हैं, ठीक है। राशि का कोई मैसेज नहीं होता, ठीक है। चलिए देखते हैं हम कि आपके लिए क्या मैसेज है, आपकी सिचुएशन का पता करने वाली हूँ, ठीक है। सबसे पहले है पेन हेल्थ हेल्थ इश्यूज़ किसी को पेन है, कुछ दर्द हो रहा है किसी चीज़ का, ठीक है, और हेल्थ इश्यूज़ परेशान करें, ये किसी चीज़ का भी दर्द हो सकता है, ठीक है। फैमिली इश्यूज़, ओके <clears throat> कुछ फैमिली के इश्यूज़ हैं जो कि जिसमें आप या आपके पार्टनर फंसे हुए हैं, ठीक है। Next few days next few days में कुछ ना कुछ होने वाला है इंपॉर्टेंट, ठीक है। स्टकनेस, बहुत ज़्यादा कोई स्टक है। Cancer plus Taurus plus Cancer आपकी जोड़ी हो सकती है, ठीक है। सीक्रेट, तो कोई सीक्रेट है आपकी चीज़ें किसी ने छुपाई है या फिर आपका कनेक्शन सीक्रेट है, ठीक है। सेवन डेज़ और फ्यू डेज़ आया तो बहुत कुछ होने वाला है सेवन डेज़ में या फ्यू डेज़ में, ठीक है। तो ये आपसे किसी न किसी तरह मैच करेंगे इस मैसेजेस जो आपके लिए आए हैं, ठीक है। चलिए हम रीडिंग में चलते हैं कि आपके पार्टनर, देखते हैं आज कि आपके पार्टनर किस एनर्जी में है, वो इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचते हैं, उनकी क्या एनर्जी है, ठीक है। वेट अ मिनट गाइस, मैं अच्छे से शफल कर लेती हूँ और फिर उसके बाद हम रीडिंग करेंगे। आप अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए और अपने इष्ट देव को याद कीजिए, ठीक है। सबसे पहले इष्ट देव प्रधान होते हैं तो उनको उनको अपने माइंड में लाइए और उसके बाद अपने पार्टनर के बारे में सोचिए, ठीक है। चलिए देखते हैं कि उनकी एनर्जी रिलेशनशिप को लेके क्या है। थ्री कार्ड्स व्यूअर्स, मेरे जो व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर किस एनर्जी में रिलेशनशिप को किस तरह से देख रहे हैं। Okay, page of pentacles jump होके आया है, ओके। <laughs> चलिए देखते हैं, कोई टॉरस विर्गो कैप्रिकॉन आप या आपके पार्टनर का साइन हो सकता है, ठीक है। और लेते हैं हम seven of cups, the lovers, okay. किस एनर्जी में है? बॉटम में देखिए हमारे पास सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। देखिए मुझे यहाँ पे लगता है कि आपके पार्टनर को लग रहा है कि इस कनेक्शन में इक्वल गिव एंड टेक नहीं हो रहा, ठीक है। वो बहुत कन्फ्यूजन में है, आपके पास एक ऑफ़र लेके आना चाहते हैं लेकिन बहुत कन्फ्यूजन में है, ठीक है। इनको बहुत सारे काम हैं और बहुत सारे काम इनको करने हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इनकी एनर्जी रिलेशनशिप को लेके क्या है, इनके पास डेफिनेटली दो चॉइसेस हैं, ठीक है। कोई जेमिनी हो सकता है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस भी कोई है और टॉरस विर्गो कैप्रिकॉन की एनर्जी है। अदरवाइज सारे ही साइंस धीरे धीरे आएंगे तो साइंस के अकॉर्डिंग मत देखिए आप, सिर्फ रेटिंग मैच होती है नहीं होती ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ये लग रहा है कि गाइज़ आपके जो पार्टनर हैं वो इक्वल गिव एंड टेक, वो क्या सोच रहे हैं, क्या एनर्जी है उनकी, वो सोच रहे हैं कि आपने या आपके पार्टनर से के साथ आपने इक्वल गिव एंड टेक नहीं किया, ठीक है। उनकी एनर्जी ये है कि जो होना चाहिए, यानी कि एक्शन आपकी तरफ से होना चाहिए, उनकी तरफ से होना चाहिए, वो हो नहीं रहा, ठीक है। आपसे बहुत कुछ लेना चाहते हैं, बहुत कुछ देना चाहते हैं। ये एनर्जी आपकी भी हो सकती है, ये आ, मतलब आप इक्वल गिव एंड टेक नहीं कर रहे या आपके पार्टनर की तरफ से इक्वल गिव एंड टेक नहीं हो रही, वो इस तरह से सोच रहे हैं कनेक्शन को, ठीक है। आप दोनों करना बहुत चाहते हैं लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी हो गई है कि आप इक्वल गिव एंड टेक नहीं कर पा रहे, ठीक है। जो एक्शन आपको लेना होता है वो नहीं ले पा रहे। आपके पार्टनर की भी यही स्थिति है। कई सर्कमस्टांस ऐसे होते हैं जो कि आप एक्शन लेने के मोड में नहीं आ पाते, ठीक है। चाहते बहुत कुछ हैं क्योंकि यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, चाहते बहुत कुछ है कि रिलेशनशिप में आगे बढ़ा जाए, स्टेबिलिटी, एक ऑफर दिया जाए आपको, ठीक है। आपके पार्टनर की एनर्जी है गाइस, ओके। यहाँ पे लेकिन कन्फ्यूजन है, इस ऑफर के लिए बहुत कन्फ्यूजन है। उनके दिल में लगता है कभी आपको मतलब आ, <clears throat> बहुत सारे थॉट्स चलते हैं उनके माइंड में, ठीक है। आप कहीं चीट तो नहीं कर रहे, आप उनसे चले तो नहीं जाएंगे दूर, ठीक है। आप किसी और का इंतज़ार तो नहीं कर रहे, आप झूठ तो नहीं बोले, कुछ छुपा तो नहीं रहे। इस तरह की एनर्जी को उनको कंफ्यूज कर रही है, ठीक है। इसके अलावा देखिए लवर्स का कार्ड है, ये भी बताता है कोई जेमिनी हो सकता है। आप या आपके पार्टनर, आपके पार्टनर की तरफ से इनके पास चॉइसेस बहुत है, ठीक है, लेकिन ये आपको चुनना चाहते हैं, आपको पसंद करते हैं। लवर्स का कार्ड ओवरऑल यही बताता है कि आपकी कोई या तो जर्नी है या कोई आपके कार्मिक कनेक्शन है जिसके कारण कि आप एक दूसरे से बंधे हुए फील करते हैं, ठीक है। जैसे ये दो पर्सन है लेकिन ये एक दूसरे एंजल्स इनको बांधना चाहती है। इस तरह की एनर्जी मुझे जो जर्नीज़ होती हैं ट्विन ट्विन फ्लेम और सोलमेट की जर्नी होती है, उसी उसमें इस तरह का कनेक्शन होता है कि आप एक दूसरे को भूल नहीं पाते, चाहे आपने भी कोशिश कर ली हो, चाहे आपके पार्टनर भी कोशिश कर कर रहे हैं दूर जाने की, या फिर आप कभी ब्रेकअप करने की कोशिश करते हैं, तो ये चीज़ें नहीं हो पाती क्योंकि डिवाइन चाहता है कि आप एक दूसरे के पास रहें, ठीक है। लेकिन परिस्थितियाँ बहुत सारे आपको एक्शन लेने से मना कर देती है। कुछ ऐसे सर्कमस्टांस होते हैं कि आप एक दूसरे से अलग भी नहीं हो पाते और दूर भी नहीं रह पाते। ऐसी स्थिति आपकी होगी, ठीक है। आपके कनेक्शन में क्या चल रहा है आपके पार्टनर की तरफ से, ये एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। अब देखते हैं कि आपके पर्सन आपके पर्सन के आपके प्रति इरादे क्या हैं, ठीक है। आपके पर्सन इस कनेक्शन को लेके उनके इरादे क्या हैं, ठीक है, क्या चाहते हैं वो आपसे। ओके, क्या चाहते हैं, ठीक है। Seven of swords, six of swords sorry. देखिए दो कार्ड है, एस ऑफ वॉन्ड्स और डेथ, ठीक है। और बॉटम में देखिए हमारे पास सेवन ऑफ सॉर्ड्स। ये कार्ड जो है इनकी मेन एनर्जी, आपसे चाहते क्या हैं, आपसे बहुत कुछ छुपाते हैं। ये डेफिनेटली आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और ये ये आपसे ये भी छुपा रहे हैं। मुझे बहुत से लोगों के लिए लग रहा है कि ये किसी कनेक्शन से बाहर आना चाहते हैं। मुझे आप माने ना माने, लेकिन डेथ का कार्ड, लवर्स का कार्ड और सिक्स ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि ये द्वंद्व से बाहर आ जाना चाहते हैं। यानी कि देखिए अब थर्ड पर्सन है नहीं, इसका हम जिक्र नहीं करेंगे, ठीक है, लेकिन मुझे यहाँ पे लगता है कि इनके पास चॉइसेस हैं, डेफिनेटली चॉइसेस हैं और उससे जो माइंड में जो जगलिंग चल रही है उसको लेके बहुत परेशान है। इनके माइंड में दो चीज़ें चल रही है, दो दो पर्सनस के बारे में सोच रहे हैं और डेफिनेटली इनको अपनी स्थिति को सही करना है। किसी एक चीज़ के बारे में सोच के चीज़ों से चीज़ों को शांत रूप में करना है, ठीक है। यहाँ पे इनके इरादे क्या हैं, आपको लेके कहीं जाना, ठीक है, आपको लेके पीसफुली आपके आपके साथ जीवन बिताना, ये इनके इरादे हैं, ठीक है। इरादे, अब ये इरादे हैं गाइस, इनको फॉलो करेंगे नहीं करेंगे ये ये मैं नहीं कह सकती, ठीक है। हम currentfeelings भी देखेंगे, करंटली क्या सोच रहे हैं आपके लिए, लेकिन फ़िलहाल इरादे इनके ये हैं कि आपको कहीं लेके चले जाएं, आपको डेट करना चाहते हैं। ये भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए अगर आप दूर रहते हैं तो मिलने आएंगे, ठीक है, क्योंकि ये दो बातों में बहुत घिरे हुए हैं। इनका माइंड ड्यूल, मतलब जैसे कि मैंने कहा कन्फ्यूजन का कार्ड है, इनकी एनर्जी कन्फ्यूजन की है। अभी भी इनके माइंड में दो चीज़ें चल रही है, दो दो बातों में कन्फ्यूजन में है कि किस ची, किस चीज़ को चुना जाए, ठीक है। ये आपसे एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, इनको लगता है कि इस माइंड से बाहर आके ही आपको चुनेंगे, ठीक है, क्योंकि आपसे इनको बहुत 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 ऐसी शुरुआत करनी, बहुत पैशनेट है आपके प्रति और डेफिनेटली आपको बहुत एडमायर करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे डेथ का कार्ड है, डेथ का कार्ड ये फिर एक ऐसी एनर्जी को बता रहा है गाइस कि ये अपने पास्ट को छोड़ के आगे बढ़ के आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। अब ये पास्ट कुछ भी हो सकता है, कोई थर्ड पार्टी हो सकती है, कुछ और इश्यूज़ हो सकते हैं, इनकी कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती है, कुछ भी हो सकता है थर्ड पर्सन, ठीक है। जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, थर्ड पार्टी कोई <laughs> पर्सन ही नहीं होता, ये ये कोई ऐसी चीज़ भी हो सकती है, ऐसा कोई इशू हो सकता है, ऐसी कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिसको छोड़ के आपके साथ एक नया साइकिल शुरू करना चाहते हैं ऐसा। और इनमें जो ट्रांसफॉर्मेशन आ रहे हैं, बदलाव आ रहे हैं, वो आप ही के कारण आ रहे हैं। ये चीज़ें जो हो रही है इनर ट्रांसफॉर्मेशन को बताती हैं, इनकी अंदरूनी बदलाव, इनके विचारों में बदलाव आ रहा है और वो आपसे नई शुरुआत के लिए बिल्कुल रेडी हैं। ये ये जो है नई शुरुआत का कार्ड होता है, ये भी नई शुरुआत का कार्ड होता है, लेकिन किस चीज़ को पीछे छोड़ के आगे बढ़ना चाहते हैं। रिलेशनशिप में कोई है ऐसा चीज़, या तो कोई थर्ड पार्टी है या फिर कोई इशू ऐसा है, यानी कि कोई प्रॉब्लम ऐसी है जिसको पीछे छोड़ के आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं और ये आपसे ये सब बातें छुपा रहे हैं, ठीक है। देखिए इसके बाद क्या है, दी हायरोफेंट का कार्ड है, ये आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। ये बातें आपसे छुपी हुई है कि आपके लिए बहुत बहुत आगे तक की सोचते हैं, लेकिन आपको बताते नहीं होंगे कि आपके लिए किस तरह से सोचते हैं और क्या आपके लिए प्लानिंग करते हैं, ठीक है। ये सोचते बहुत हैं आपके लिए, कोई स्कॉर्पियो हो सकता है, ठीक है, कोई टॉरस हो सकता है, और यहाँ पे Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius की एनर्जी है। ये बहुत ज़्यादा डरते हैं आपको कमिट करने से और इसीलिए बातें ये छुपाते हैं, क्योंकि इनके ऊपर किसी का दबाव है, या तो मदर मदर का कोई, इनकी मदर है या फिर कोई थर्ड पर्सन है जो इनको दबाव में रखता है। इसके कारण ये बहुत कुछ नहीं कह पाते आपसे। ये इरादे इनके बहुत कुछ आपको कमिटमेंट देना, आपसे शादी करना, ये इस तरह की चीज़ों में, लेकिन ये आपको इसीलिए नहीं बताते कि अगर आपको कह दिया तो बहुत कुछ ये कर नहीं पाएंगे, ठीक है। चाहते तो बहुत कुछ है लेकिन कर कुछ नहीं पाएंगे, ऐसी इनकी एनर्जी है, ठीक है। चलिए देखते हैं कि इनकी करंट एनर्जीज़ में क्या है। न्यूज़ बताएं करंटली ये क्या सोच रहे हैं। देखिए मेरे पास सन का कार्ड आ रहा था, क्या मैं ले लूँ? I don't know कि मुझे यही कार्ड क्यों नज़र आया। सबसे पहले मैं ले लेती हूँ, ठीक है। मेरी इंट्यूशन बता रही है कि ये ले लेना चाहिए, ठीक है। और देखते हैं इनकी currentfeelings क्या हैं।
नाइन ऑफ कप्स, सन है, नाइन ऑफ कप्स है। currentfeelings क्या है यूनिवर्स, एक कार्ड और दीजिए, currentfeelings क्या है, करंटली क्या सोच रहे हैं आपके लिए। देखिए अब मेरे पास टू ऑफ कप्स का कार्ड आ रहा है, शायद ये वाला। ओके, फोर ऑफ वॉन्ड्स, <laughs> ये टू ऑफ कप्स नहीं है, फोर ऑफ वॉन्ड्स है गाइस। अब मैं क्या ही बताऊं गाइस, ये देखिए हाई प्रिस्टेस। अगेन जो मैं बात अभी कह रही थी आपसे कह नहीं पाते, कुछ छुपा रहे हैं, वही एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। देखिए ओवरऑल ये क्या सोच रहे हैं अभी। देखिए सबसे पहले यहाँ पे मेजर आर्काना आया है, कोई लियो हो सकता है, सन का कार्ड है, नाइन ऑफ कप्स है और यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स है। ये तीनों ही द बेस्ट कार्ड है, ठीक है। पूरी डेक में अगर पॉजिटिव कार्ड कहा जाए तो द बेस्ट कार्ड आपके पास आया है, ठीक है, इनकी currentfeelings के लिए। और ये दो कार्ड भी बहुत बहुत पॉजिटिव माने जाते हैं। देखिए अब मैं बताती हूँ आपको, नंबर वन आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, जैसे कि मेरे हर रीडिंग में आता है <laughs> पता नहीं क्यों, लेकिन नंबर वन आता है। आपके या इनके जो नाम के इनिशियल है ना, उसमें एम एन, ठीक है, के, ठीक है, जी जे, ठीक है, डी एस आर, ये, ये हो सकते हैं आपके इनके नाम, और पी भी किसी के लिए लग रहा है, ठीक है। लेकिन जो भी है यहाँ पे जो इनिशियल है मैंने बताया है, और इनका या आपका वन नंबर पे डेट ऑफ बर्थ होगा, ठीक है, फोर नंबर पे, सिक्स नंबर पे और नाइन नंबर पे लगा हुआ है, ठीक है। कुछ कुछ के लिए टू नंबर भी हो सकता है, ठीक है। ये आपके या इनके डेट ऑफ बर्थ हो सकते हैं, या फिर कोई ना कोई ऐसी इंपॉर्टेंट डेट होगी जो कि आप दोनों के रिलेशनशिप में मैच होती होगी, ठीक है। तो यहाँ पे करंटली क्या सोच रहे हैं, सबसे पहले ये जो सोच रहे हैं वो किसी को नहीं मालूम, आप इनके सीक्रेट लवर हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगा। और देखिए हमने जो शुरू शुरू में कार्ड निकाला था ना, उसमें भी सीक्रेट का एक, अ, मैसेज आया था, जो कि सीक्रेट लवर जब भी, जब भी मैंने आपको बताया था। तो यहाँ पे जो भी कनेक्शन है आपका सीक्रेट है, यानी कि आपको और इनके अलावा किसी और को पता नहीं है आपके कनेक्शन का, और डेफिनेटली ये बहुत कुछ छुपा रहे हैं। ये इनकी करंट एनर्जी क्या है कि आपसे डेफिनेटली यहाँ पे बहुत सारी बातें हैं, अगर मैं इन कार्ड्स को एक्सप्लेन करूँ तो शायद घंटा भर और लग जाएगा <laughs> लेकिन फ़िलहाल ये आपको बहुत, ये आपकी एनर्जी आई है गाइस। आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट, इंट्यूटिव और समझदार पर्सन मानते हैं। आप जो करेंगे वो बहुत ही बहुत समझदारी से करेंगे। आप इमेच्योर पर्सन नहीं है, मैच्योरिटी आप में काफ़ी है, आपकी एज भी काफ़ी होगी। डेफिनेटली आप जो करेंगे वो बहुत ही बहुत मतलब समझदारी वाला काम करेंगे, इमेच्योरिटी वाला बिहेव कभी नहीं करेंगे, ये जानते हैं इस बात को, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं अभी आप ये बता रही, ये currentfeelings में क्या है कि ये जो कुछ सोच रहे हैं वो किसी को बता नहीं सकते, ठीक है। प्रॉब्लम ये है कि आप इनकी हैप्पीनेस है। देखिए यहाँ पे लियो का कार्ड है और ये पाइसेस कोई हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे ये आपके साथ बहुत खुशियाँ देखते हैं, आपसे मिलना, आपसे बात करना, आपके साथ टाइम स्पेंड करना इनको बहुत बहुत खुशी देता है, और ये खुशी और कोई भी नहीं देता, शायद आपके अलावा कोई नहीं है जो इनको जान सकता है अंदर से क्या है क्या नहीं है, ये आप ही सिर्फ जानते हैं। और डेफिनेटली आप ही को ये अपनी पूरी ज़िंदगी की अगर कोई सीक्रेट है तो आपको ही बताते हैं। <laughs> ये अपना लॉस, अपने प्रॉफिट, अपना, अपनी खुशी, अपना दुख सिर्फ और सिर्फ आप ही को बताते हैं। और डेफिनेटली अभी क्या सोचें तो ये इसी इसी बात को सोच रहे हैं कि आपके अलावा कोई और पर्सन है ही नहीं जो इनको खुश कर सकता है, ठीक है। आप इनकी प्राइम हैप्पीनेस है और आप इनकी ज़िंदगी में उजाला बन के आए हैं और इनके दिल को जो जो भी इनके इनके दिल को कभी दर्द मिला है तो आप ही ने उनको हील किया है, ऐसा ही इनको फील होता है, ठीक है। करंटली बहुत कुछ सोच रहे हैं आपके लिए और भी बहुत यहाँ पे देखिए क्लियरिटी के साथ आपके साथ एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। ये रिकन्सिलेशन का भी कार्ड होता है, अगर आपकी बात नहीं हो रही तो रिकन्सिलेशन होने वाला है। ओवरऑल जितनी पॉजिटिविटी आती है इस कार्ड से आती है, ठीक है। जो भी इश्यू है उनका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा और डेफिनेटली आपके साथ इनका रीबर्थ होने वाला है, यानी कि कनेक्शन का रीबर्थ होने वाला है, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी। और इनके दिल में आपकी रेस्पेक्ट ही, प्यार तो गाइस है ही है, लेकिन रेस्पेक्ट इतनी है कि मैं बता नहीं सकती। ये आपको एक सन ऊर्जा की तरह, यानी कि आपको एक रोशनी की वो किरण मानते हैं जिनसे कि ये इनको प्रेरणा मिलती है आगे बढ़ने की, ठीक है। और मैं क्या ही बोलूँ, देखिए नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे, यहाँ पे आप इनकी विश हैं, आप इनकी विश फुलफिलमेंट है। अगर आप इनकी ज़िंदगी में आते हैं तो इनके नाइन कप्स भर जाएंगे। और एक, एक जो चीज़ है वो जो कि यहाँ पे मैरिज का कार्ड है, ये <laughs> ये आपसे शादी करना चाहते हैं तो पूरे टेन ऑफ कप्स इनके कंप्लीट होंगे। और ये भी हैप्पी फैमिली को बताते हैं गाइज। ये वाला कार्ड जो होता है इसका ये भी मतलब होता है कि आपकी ज़िंदगी में अंधेरा हटके और एक उजाले की किरण आएगी और वो टेन ऑफ कप्स आपके भर देगी, यानी कि ओवरऑल टेन ऑफ कप्स यानी कि पूरी पूरी खुशियाँ आपसे है, ठीक है। यहाँ पे आप इनकी विश हैं और यहाँ आपसे एक मैरिज का प्रपोजल आपको देना चाहते हैं। लेकिन ये बातें सबसे सीक्रेट है। इनको अभी क्या सोच रहे हैं तो यही सोच रहे हैं कि आपके लिए बहुत बहुत कोई कमिटमेंट दे दें, आपको कुछ ऐसा कर लें कि आप इनकी लाइफ में आ जाएं। बहुत बहुत तो मुझे ये लग रहा है कि आपको बहुत मिस कर रहे हैं अभी, ठीक है। चाहे आप दूर रहते हैं, चाहे पास में रहते हैं, चाहे जो भी स्थिति है आपकी, आपको भी बहुत मिस करते हुए नज़र आ रहे हैं और आपके साथ सेलिब्रेट, आपके साथ अच्छे मोमेंट्स बिताना इनकी ख्वाहिश है। करंटली यही सोच रहे हैं कि आपसे जो हैप्पीनेस मिलती है उसका कुछ टाइम इनको मिल जाए, इनकी पाँच या दस मिनट इनके लिए आप निकालें तो बहुत बहुत अच्छा होगा। ये इनकी करंट एनर्जी है गाइस। <laughs> देख लेते हैं इनके दो दिन में एक्शन क्या होंगे, ठीक है। व्यूअर्स बताएं, मेरे जो व्यूअर देख रहे हैं उनके पार्टनर के दो दिन में एक्शन क्या होंगे। ओके, एक्शन में हमने एक कार्ड ले लिया है, क्वीन ऑफ कप्स गाइस, क्या बात है। एक्शन क्या होगा दो दिन में, एक्शन क्या होंगे? द वर्ल्ड गाइस, क्या ही बात बताऊं, बहुत सारे कार्ड्स आ रहे हैं गाइस। आपकी रीडिंग में कोई भी कार्ड ऐसा नहीं है जिसको मैं नेगेटिव बोलूँ, ठीक है। ओवरऑल देखा जाए तो आप में बहुत कुछ अच्छा चल रहा है और सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि आपको ये जो सोचते हैं वो बता नहीं सकते। कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, चॉइसेस हैं, घर वालों का प्रेशर है, इस तरह की बातें हो सकती है, ठीक है। जितना मैच करे उतना ही लीजिएगा, ओके। चलिए देखते हैं, एक और कार्ड चाहिए हमें। ओके, टेम्परेंस, वाओ गाइस, आपके थ्री कार्ड्स में से टू मेजर आर्कानाज निकले हैं, ठीक है। और बॉटम में मैं दिखा देती हूँ नाइन ऑफ पेंटिकल्स। अगेन ये क्या करेंगे, <laughs> डेफिनेटली मुझे लगता है कि दो दिन में क्या होने वाला है, इनके एक्शन क्या होंगे, ये अकेले रहेंगे, आपके बारे में ही सोचेंगे। देखिए यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स, इनका ध्यान तो अपने करियर पे रहेगा, लेकिन ओवरऑल ये बहुत काफ़ी कुछ अच्छे, मतलब मैं कहने का मतलब ये है गाइस कि ये आपको बहुत याद करेंगे। मुझे इस कार्ड से लग रहा है कि आप ये देखिए, ये जो पर्सन है, ये मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक एक बर्ड को ये देख रहे हैं, बहुत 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 आस से देख रहे हैं। तो ये मुझे लगता है कि आपसे मिलने के लिए इनकी जो आस है वो बढ़ती जा रही है, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। और ये नाइन ऑफ पेंटिकल्स इनकी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है, बहुत कुछ अच्छा हो रहा है, सेलिब्रेशन हो रहा है, किसी की शादी है, घर वालों के साथ इंजॉय करें, लेकिन इनका पूरा ध्यान इस पे है, ठीक है। आप इनकी वो <laughs> क्या बोलते हैं इसको कि बहुत अच्छे एक बर्ड हैं, एक बर्ड एक प्रॉस्पेरिटी का सिंबल होता है। तो यहाँ पे एक प्रॉस्पेरिटी यानी कि बहुत बहुत आपको ऐसा समझते हैं कि आप ही के लिए ध्यान इनका सारा आप पे ही रहेगा। दो दिन में क्या होगा, आपको बहुत मिस करेंगे, आपको याद करेंगे और यादों में सिर्फ आप ही रहेंगे, ऐसा मुझे इनके कार्ड्स में दिखाई दे रहा है। ओवरऑल देखिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड है, ये मैंने बात जो बताई आपको वो इस बात को प्रूव कर रही है, ठीक है। क्वीन ऑफ कप्स आपको नर्चर करना चाहते हैं, आपको अगेन मिसिंग एनर्जी बहुत है। आप जिस तरह से इनसे बात करते हैं, जिस तरह से आप इन, इनका कॉल या मैसेज अटेंड करते हैं या फिर जो भी बात करते हैं वो इनको बहुत याद आएगी। दो दिन में क्या होने वाला है, ये एक साइकिल पूरा करके एक आपसे आपके साथ ट्रैवलिंग करना चाहते हैं। दो दिन में क्या होगा, आपकी मीटिंग हो सकती है, आप इनसे मिलने जा सकते हैं या फिर आप ये आपसे मिलने आ सकते हैं, लेकिन आपकी मीटिंग मुझे होते हुए नज़र आ रही है क्योंकि ये ट्रैवलिंग का कार्ड है, आपकी डेट आपकी डेट हो सकती है इनके साथ, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। ये नहीं भी है तो दूर, अगर आपकी लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं आप तो ये दूर से मिलने आएंगे, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। अगर मिलने भी नहीं आते हैं तो कॉल या मैसेज ज़रूर आएगा। <laughs> अगर आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत खुशी होगी अगर आपका कुछ भी कुछ भी अच्छा होता है इस रीडिंग को देख के तो बहुत बहुत मुझे खुशी होती है, ठीक है। और मुझे आपके कमेंट्स पढ़ना बहुत बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टेम्परेंस का कार्ड, ठीक है। चीज़ें थोड़ी स्लो है लेकिन बहुत होगी ज़रूर, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी। तो यहाँ पे टेम्परेंस का कार्ड ये बता रहा है कि आपसे इनका टेम्परेंस यानी कि चीज़ें बैलेंस ज़रूर होगी। दो दिन में जो भी परेशानी है, आप मिल नहीं पा रहे, कॉल या मैसेज नहीं आ रहा, तो वो चीज़ें आपकी सॉल्व होती हुई नज़र आ रही है। बहुत से लोगों के लिए मुझे ये भी लग रहा है कि आपकी मीटिंग हो सकती है दो दिन में। तो ये थी आपकी quick energy check. Sorry guys, ये क्विक एनर्जी चेक नहीं है, ये सिंपल वीडियो है, एक्चुअली मेरे मुँह से निकल गया, ठीक है। तो आप कुछ एट्रीब्यूट्स मैं देखूँगी इनकी तरफ से, ठीक है। आपके पर्सन किस तरह के हो सकते हैं? ब्लैक आइज़, ब्लैक हेयर आपके पर्सन के होंगे, ठीक है। और देखते हैं किस तरह के हैं आपके पर्सन। फेयर, लॉन्ग, प्रिटी, कोई लॉन्ग होगा, फेयर होगा बहुत, ठीक है, और प्रिटी यानी कि सुंदर होंगी, होगा होगी, कुछ भी हो सकता है। फेयर, लॉन्ग, हैंडसम <laughs> दो बार आया गाइज, ओके। आप जिनसे भी डील कर रहे हैं वो हैंडसम ज़रूर होंगी या प्रिटी होंगी। वीट कलर आप लोगों का हो सकता है, ठीक है। एक और लूँगी मैं।
हीलिंग, तो आपको हीलिंग मिलेगी इस कनेक्शन से। चलिए हम डिवाइन की तरफ से देखते हैं कि डिवाइन आपको इस कनेक्शन के द्वारा क्या देना चाहता है, ठीक है। क्या हो सकता है आपके कनेक्शन में आगे चल के, ठीक है, वो मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। न्यू जर्नी, तो आपकी कुछ कुछ लोगों की न्यू जर्नी स्टार्ट हो सकती है, ठीक है। और देखते हैं, मैं इंट्यूटिव निकाल रही हूँ, ठीक है। डिले, कुछ चीज़ें डिले है। टेम्परेंस डिले को भी बताता है, चीज़ें चीज़ें थोड़ी स्लो हो जाएगी, ऐसे इस प्रोसेस जो है वो स्लो प्रोसेस होगा, ठीक है। जो भी कनेक्शन में एक्शन लेना है आपका मिलना थोड़ा डिले हो सकता है, ठीक है। और देखते हैं गुड रिजल्ट, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं इस कनेक्शन से। और क्या मिल सकता है, न्यू जॉब, तो किसी किसी की न्यू जॉब लगने वाली है। आप कुछ सॉन्ग्स लूँगी मैं इनके द्वारा, ठीक है। चलिए इसमें से नहीं और किसी में से देखते हैं, कुछ मैसेजेस और सॉन्ग ले लेती हूँ मैं इनके द्वारा, ठीक है। चलिए गाइस, सबसे पहले इंट्यूशन, सॉरी गाइस मेरे मुँह, मैं एक एक कार्ड निकालूंगी, ठीक है, अपनी इंट्यूशन को फॉलो करके। सबसे पहला है please stay in my life in any situation. तो आपके लिए कहा जा रहा है कि किसी भी सिचुएशन में आप इनकी लाइफ में बने रहें, ठीक है। नेक्स्ट हमारे सामने है तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता है। <laughs> जैसे कि मैंने पहले ही कहा, आपके साथ रहना, आपके साथ टाइम स्पेंड करना, आपसे बातें करना इनको बहुत अच्छा लगता है। Next, don't end up things, तो आप इनके साथ बिल्कुल भी कुछ भी चीज़ें एंड मत कीजिए, ये ज़रूर आएंगे आपके पास, ठीक है। रिकन्सिलेशन ज़रूर होगा। You are that person that makes me successful, आप वो पर्सन है जो इनको सक्सेसफुल बनाते हैं, ठीक है, प्रेरणा देते हैं, जैसे कि मैंने पहले कहा। नेक्स्ट, एक्सप्रेस योर इमोशंस, आप एक्सप्रेस करें इनको इमोशंस, ठीक है। और लेते हैं, ये ले लेते हैं yellow. You are the, you are the dearest person for me in the world, पूरे दुनिया में आप ही इनके लिए सबसे सबसे प्रिय और <laughs> सबसे डियरेस्ट पर्सन है, ठीक है। एक और मैं लूँगी, तेरी बातों में भी नशा है। जब आप इनसे बात करते हैं तो इनको लगता है कि बहुत सारा नशा चढ़ गया है, <laughs> नशे से चढ़ गई है। ओ guys, do not hide your feelings, अपनी फीलिंग्स को छुपाइए मत, ठीक है। जो आ, आप इनके लिए फील करते हैं उन्हें एक्सप्रेस कीजिए। और लास्ट में ले लेती हूँ, ठीक है, I need you by my side, तो इनकी तरफ से आप इनको हमेशा के लिए चाहिए। तो ये रीडिंग थी आपकी, आपको कुछ भी पसंद आया लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपको नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। और ख़ास बात यह है कि आपको पर्सनल रीडिंग करनी है तो सिर्फ मेरे कॉन्टैक्ट नंबर मैं दे दूँगी, आपको सिर्फ मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है, ठीक है। जो भी नंबर आएगा उस पर व्हाट्सएप पे मेरे से कनेक्ट हुई और मैं सारी डिटेल्स आपको दे दूँगी। और बिल्कुल वाजिब रेट पे मैं रीडिंग्स करती हूँ और फुल रीडिंग मिलेगी, ठीक है। तो इसी के साथ मैं एंड अप कर रही हूँ उसको, ठीक है। एंड अप थिंग्स नहीं होगी गाइस, <laughs> सिर्फ ये रीडिंग को एंड करने जा रही हूँ। फिर से मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में। Bye bye.